आज हम बनाएँगे बूंदी का मीठा बूंदी बनाएँगे क्योंकि आप सबको हैप्पी धनतेरस। तो आज है दिवाली आने वाला है फ्रेंड तो दिवाली में अगर आप ये बूंदी की लड्डू बना के चाहिए बूंदी बना के आप गणेश जी को चढ़ा रहे हो, चाहे भोग लगा रहे हो तो बहुत माँ लक्ष्मी माँ और गणेश भगवान बहुत ज़्यादा खुश होंगे क्योंकि बूंदी की जो लड्डू होती है, बूंदी होता है, वो गणेश भगवान को बहुत ज़्यादा प्रिय है और बहुत ज़्यादा पसंद होता है। तो अगर आपको टाइम मिले तो ये वाली लड्डू बना के ज़रूर आप भोग लगाएँ और हो सके तो घर पे ही बनाएँ। बहुत बनाना आसान है, ज़्यादा कोई आपको मेहनत नहीं लगेगा। बस एक कटोरी में आप डेढ़ सौ ग्राम बेसन ले लें। बेसन को उसमें एक चुटकी बेकिंग सोडा डालें मतलब मीठा सोडा होता है वो डालें और उसके बाद बेसन को अच्छे से मिक्स कर लें, फिर थोड़ा थोड़ा पानी करके एक डो बना लें। डो ज़्यादा पतला चाहे ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, डो डो होना चाहिए। तभी जो बूंदी के हम बूंदी बनाएँगे तो हमारे अच्छे बनेंगे और हम फिर भगवान को वो इस, ये बूंदी को आप लड्डू भी बना सकते हो। तो हमने लड्डू नहीं बनाया है क्योंकि हमने रेशमी में बहुत सारे रेसिपी में लड्डू बना के दिखाया है। तो इसलिए हमने इस बार बूंदी रख रहे, बूंदी हम बना के दिखा रहे हैं क्योंकि अगर आप लड्डू नहीं बना रहे हो तो बूंदी भी भगवान को भोग लगा सकते हो क्योंकि बूंदी भी गणेश जी को बहुत ज़्यादा प्रिय होती है और बहुत ज़्यादा उनको पसंद है। तो बूंदी से बनी हुई कोई भी मिठाई हो, आप गणेश जी को ज़रूर चढ़ाएँ, उनको भोग लगाएँ। तो हमने इसमें थोड़ा सा फ्रूट कलर डाला है, येलो कलर। इससे क्या होता है ना, बूंदी हमारा बहुत अच्छा कलर बनेगा। दो तरह का हम बूंदी बनाएँगे, एक ग्रीन बनाएँगे और एक येलो बनाएँगे। तो हम इस इस जो डो है, इसको हम एक कटोरी में अलग निकाल लेंगे और उसमें हम ग्रीन कलर ऐड करेंगे मतलब फ्रूट कलर। फ्रूट कलर ही डालें। और फ्रेंड, अगर आपको टाइम मिलता है तो प्लीज़ इसको आप ज़रूर बनाएँ, जितना हो सके आप अपने घर में ही मिठाई बनाएँ, क्योंकि आपको नहीं पता चलता है बाहर का मिठाई कैसा मिलता है। और आप लोग खाने के बाद बाद में पता चलता है फ्रेंड कि हम बीमार क्यों हो गए। तो हो सके तो आप घर में बनाएँ। अगर आपको मिठाई जो ताज़ी मिलता है तभी आप बाहर से ख़रीद के लाएँ, लेकिन प्लीज़ अपने सेहत का ध्यान रखें। हमारा काम है फ्रेंड बोलना, अगर आप नहीं, आप बाहर से ला के खाना सकते वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन प्लीज़ आप हो सके तो अपना सेहत का ध्यान रखें। और ये देखिए हमने एक कटोरी में निकाल लिया है और इसमें हमने थोड़ा सा ग्रीन कलर डाला है क्योंकि हम दो तरह की बूंदी बनाएँगे। अगर आप इसमें और तीन चार कलर का बना सकते हो, आप इसमें अलग अलग कटोरी में डाल के कलर मिक्स कर लें। और इसे हमारे पास कोई झंझरा कोई ये नहीं है, बस हमारे पास एक मैं मेरे पास एक बर्तन है, उसमें ही हम बनाएँगे। तो अब क्योंकि दिवाली आ रहा है तो हो सके तो अपने घर में घर में ही मिठाई बनाएँ और टाइम निकाल के बना के पहले ही आप रख लें। कि दिवाली बहुत बड़ा त्यौहार होता है और दिवाली में बहुत बहुत ज़्यादा काम भी होती है। तो ये देखिए हम हमने हमने दो तरह की, मैंने एक येलो, एक ग्रीन और ये देखिए, ये हमारी कोई चलनी है तो हम इसी चलनी में बूंदी निकालेंगे। हमारे पास कोई झंझरा नहीं है, कोई हमारे पास वो नहीं लेकिन फ्रेंड, आप घबराए नहीं, इसमें बहुत अच्छा बूंदी हमारे निकलेगी। तो इस तरह से हम डो को फैला लेंगे और आपको बस इसको पकड़ के रखना है। ये अपने आप ही देखिए बूंदी बूंदी गिरेगा और ये देखिए, और कितना ज़्यादा सुंदर दिख रहा है। तो ये आपके झंझरा भी होता है ना, उससे भी उससे भी अच्छा इसमें निकल रहा है, ये देखिए। तो हमारी बूंदी कितनी अच्छी बनी है और इस तरह से आप अपने घर में बनाएँ और धनतेरस को भी ये हो सके तो अपने गणेश भगवान को भोग लगाएँ और चढ़ाएँ। तो इस तरह से फ्रेंड, हमने तो अपने घर में ही मिठाई बनाएँगे और अपने भगवान को भोग लगाएँगे। हम बाहर से मिठाई कम मंगाएँगे, नहीं कम क्या, हम मंगाएँगे ही नहीं और घर में ही हम ताज़ा मिठाई बनाएँगे और ताज़ी मिठाई बना के अपने ईश्वर को भोग लगाएँगे हम। तो इस तरह से देखिए हमारी बूंदी अच्छे से एकदम क्रिस्पी हो गई है फ्राई और इसमें क्या है ना, मीठा सोडा डालने से क्या होता है ना, जो हमारी बूंदी है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन जाती है। तो इस तरह से देखिए आप अपने घर में बूंदी की लड्डू बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा आसान है, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है, बस सिर्फ आपके पास अगर दस मिनट या पंद्रह मिनट टाइम हो, उसमें आप टाइम निकाल के अपने घर में बना लें। तो फ्रेंड, आपको हमारी वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, फॉलो ज़रूर करें और जितना हो सके शेयर भी करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट भी ज़रूर करें कि आपको हमारी रेसिपी खाना कैसा लगता है। तो इस तरह से हमने बनाया है बूंदी का लड्डू। अब हम ग्रीन वाला भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमारी जो बूंदी है कितना अच्छा से गोल गोल निकल के आया। अब ग्रीन वाला को भी हम फ्राई करें, इसको भी ग्रीन वाला जो है इसको भी हिलाना नहीं है, बस आपको साइड रखना है इसे, ये अपने आप ही इसमें गिरने लगेगा और बहुत अच्छा बूंदी निकल के हमारे बाहर आएँगे। तो इस तरह से आप अपने घर में भी बना लें और हो सके तो आप घर में ही अपनी मिठाई बना के खाएं, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा बीमारियां फैल रही है, पता नहीं चलता हमने क्या खाया और हमारी बीमारी ज़्यादा। तो प्लीज़ अपने सेहत का ध्यान रखें हम और आप सब आप, आपका दिवाली शुभ हो, मंगल में हो और आपकी लक्ष्मी माँ सब इच्छा पूरा करे। जितना हो सके आप स्वस्थ रहें, यही हमारे लक्ष्मी माँ से प्रार्थना है, गणेश जी से प्रार्थना है, आप सब स्वस्थ रहिए। और प्लीज़ फ्रेंड आप लोग हमारे सपोर्ट भी करें, एक लाइक और शेयर और बेल आइकन दबाने से आपका कुछ नहीं जाएगा, हमारे सपोर्ट थोड़ा मिलेगा, प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें। तो देखिए इस तरह से हमने ग्रीन वाली भी बूंदी निकाल लिया है। बूंदी निकालने के बाद आपको सारे बूंदी को अच्छे से फ्राई करना है, आपको गैस ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, क्रिस्पी होते तक आपको इसको फ्राई करना है बूंदी को।
और इसको इतना क्रिस्पी फ्राई करें, उसके बाद हम इसमें चाशनी में, चाशनी अभी हमने नहीं बनाया है तो चाशनी भी हम आपको बना के दिखाएँगे, क्योंकि चाशनी लोग पहले ही बना के रख लेते हैं तो क्या चाशनी ठंडी हो जाती है तो हम चाशनी अब बनाएँगे। तो चाशनी के लिए देखिए हमारी ये ग्रीन वाली बूंदी एकदम बन के रेडी हो चुकी है। अब बन के रे, रेडी हो चुकी है तो चलिए अब इसको भी हम निकाल लेते हैं। निकालने के बाद हम फिर और ये भी बहुत कितनी अच्छी बनी है देखिए लग ही नहीं रहा है कि हमने झन बिना ढांचा का बनाए मतलब हमारे पास कोई झंझरा भी नहीं है लेकिन देखिए अगर आपके पास ये बर्तन हो तो इस बर्तन से आप बना सकते हो। चलनी भी हो तब वो चलेगा कोई दिक्कत नहीं है बस आपको बूंदी की लड्डू बनाना है तो आप अपने घर में बना सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो मैंने एक कटोरी शक्कर लिया है मतलब सौ ग्राम हमने शक्कर लिया है। और शक्कर को इसमें हमने आधी गिलास पानी डाला है और शक्कर को अच्छे से हम पिघलने देंगे मतलब गलने देंगे शक्कर को। और चाशनी को ज़्यादा देरी नहीं पकाना है, बस ये देखिए हमारी चाशनी अच्छे से उबल चुकी है। और चाशनी को आपको ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, एक तार को, दो तार को चाशनी रखना है, जैसे गुलाब जामुन का रहता है उस तरह से। अब इसमें हमने थोड़ी सी येलो कलर, फ्रूट कलर डालेंगे। डालने के बाद फिर इसमें हम जो बूंदी बनाया है इसमें हम ऐड कर देंगे। अगर आपके पास इलायची पाउडर चाहे आप कोई भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो वो आप इसमें मिक्स कर कर सकते हैं, डाल सकते हैं ड्राई फ्रूट जो भी आपको पसंद हो। तो हमने ड्राई फ्रूट नहीं डाला है हमारे पास, तो वो क्या बोलते हैं फ्रेंड, हमने वो खीरा का बीज होता है ना, वो हमने इसमें ऐड किया है। और ये देखिए हमारी जो चाशनी है एकदम बन के रेडी हो चुकी है। तो हम बूंदी को डाल के इसको आपको 10-15 मिनट के लिए ढक के छोड़ देना है। तो ये बूंदी क्या है ना, पूरा चाशनी को पी लेगा और हमारी बूंदी अच्छी सी निखर के आएगी। जब हम प्लेट में आपको निकाल के दिखाएँगे तो ये बूंदी बहुत ज़्यादा यम्मी बनेगी और आप अपने भगवान को भोग लगा सकते हैं। तो ये देखिए हमारी बूंदी कितना अच्छा लग रहा है दिखने में। तो सोचिए जब आप घर में ही बना सकते हो तो बाहर से क्यों लाना फ्रेंड, और ऊपर से इतनी महंगी महंगी मिठाई क्यों बाहर से लाना। आप अपने उसी कम पैसे में और कम चीज़ में आप घर में ही हेल्दी और टेस्टी और बना सकते हो मिठाई और ताज़ा। ये भी सोचिए आप ताज़ी बना के भोग भी लगा सकते हो, खा भी सकते हो, क्योंकि बाहर का नहीं पता चलता है। देखने में तो मिठाई सब अच्छी होती है, लेकिन पता नहीं चलता है कितने दिन की बनी हुई है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगती है खाने में, बाद में भी पता चलता है हम बीमार क्यों हो गए। तो बस अपना सेहत का ख्याल रखें। हमारा ये नहीं है कि हम आपको डरवा रहे हैं, हमें नहीं, हमें ये डरवा नहीं रहे हैं। बहुत लोग का मैंने सुना है, हमारे अगल बगल में ही बहुत लोग बीमार हो गए हैं, इसीलिए हमने सोचा आपको भी शेयर कर दें, बात बता दें। मिठाई खा रहे हैं खाइए, लेकिन अपनी सेहत का ध्यान भी रखें, क्योंकि और हो सके तो अपने घर में ही ताज़ा चीज़ बनाएं, ताज़ा चीज़ खाएं और हेल्दी चीज़ खाएं। तो ये देखिए हमारी बूंदी के दम पूरे बूंदी ने पूरा रस को अच्छे से पी लिया है। अब हम आपको प्लेट में भी लिखा के दिखा रहे हैं और प्लेट में हमने निकाल ले रहे हैं। ये देखिए कितना अच्छा और बूंदी कितनी अलग अलग निगर के बनी है, बूंदी सारी अलग हो जा रही है। तो इस तरह से आप अपने घर में बूंदी की लड्डू चाहे बूंदी बना के गणेश जी को ज़रूर भोग लगाना, क्योंकि गणेश जी बहुत ज़्यादा खुश होते हैं बूंदी की लड्डू से। चाहे बूंदी की, बूंदी से बनी हुई कोई भी चीज़ हो, बहुत ज़्यादा उनको प्रिय होती है, खुश होते हैं। तो आप भी अपने घर में बना के दिवाली का पूजा करें और भोग लगाएँ। तो चलिए आप सबको फिर से हैप्पी दिवाली। और फिर फिर हम नई नई वीडियो लेके इसी तरह से आते रहेंगे। आपको कैसा हमारा वीडियो लगता है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएँ, जितना हो सके वीडियो शेयर भी करें। तो हम नया नया वीडियो लेके फिर आएंगे, तब तक से बाय और टेक केयर।